Hi guys welcome to another vlog
तो व्लॉग शुरू करते हैं घरेलू नुस्खे के साथ।
अगर आपको बहुत गैस की प्रॉब्लम है या कॉन्स्टिपेशन है
तो बस आपको सेम अमाउंट में जीरा और अजवाइन का रेशियो बनाना है और उसको तेज
आंच में भूनना है। थोड़ा सा डालें उसके ऊपर काला नमक
और पिला दे अपने चाहने वालों को गर्म पानी के साथ।
क्या होता है ना कि बीमारियों में हम इतनी दवाइयाँ खाते हैं कि हमें गैस और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होने लगती है।
तो रिवाज अनुसार मेरी मम्मी ने हम बच्चों पे घरेलू नुस्खे आजमाने चालू कर दिए हैं।
पता नहीं मैंने पूर्व जन्म में क्या पुण्य किए थे कि मुझे तुषार जैसा पति मिला है। भाई मेरी पीठ दर्द का भी मेरी मम्मी के पास घरेलू इलाज है, मेरे को हींग मुंह में ठुसवा दिया इन्होंने।
मिले कुकी मामा उर्फ मेरी सासू माँ के सगे भाई से।
मेरी बेटी का बंधा हुआ स्क्रीन टाइम हो गया है तो वो एक घंटे बैठ के अब अपने कार्टून्स देखेगी। एक बहुत बड़ी खबर है जो हम आपको जल्दी सुनाने वाले, ये कागजात किस चीज के लिए है और हमने क्या ऐसा किया है। हमारे घर में बर्तन तो ऐसे झूठे होते हैं जैसे रोज बारात निकलती हो घर के नीचे से।
ओ फुसड्डी राम, स्वेटर पहन ले, ठंड का मौसम हो रहा है।
मैं तो पूरा विश्वास करती हूँ अपनी बेटी को तरह तरह की चीजें खरीदवाने में। घर के दहलीज से बच्चा बाहर निकले और दादी नानी पीछे खाना लेके ना दौड़े, ऐसा हो ही नहीं सकते हमारे घर में। ये धमार ताल में हमारे बचुआ का रोना सुनते हुए हम इसको लेके जा रहे हैं हॉस्पिटल। अब बहन ने रो रो के अपना मुंह इतना गंदा कर दिया कि हम लोग को पहले इसका पोछा पोछाई करना पड़ा।
मम्मा मैं बड़ा बच्चा हो गया हूँ, देखो खुद से बंद कर दिया। टाटा।
हमार बचुआ हमसे फुल नाराज था, गुब्बारा के जैसे मुंह फुला के बैठा हुआ था मेरे साथ। हम भी बहुत चतुर्वेदी हैं, हम भी उसका मुंह ठीक करना जानते हैं। मैं नहीं चाहती थी कि आद्या के दिमाग में हॉस्पिटल कोई डरने की जगह हो, इसलिए सबसे पहले जाके उसको बहुत सारा खिलाया और हंसाया। ऐसे भी भाई आजकल का हॉस्पिटल भाई बहुत फैंसी हो गया है। जब हम छोटे थे तो हमारे जमाने में ऐसे हॉस्पिटल्स थोड़ी होते थे। बस तो सड़ी हुई सी मुंह बना के नर्सेज आती थी, दोनों हाथ पकड़ के टुइया पे सुइया घोप के चली जाती थी। पर अब देखो महंगे महंगे खिलौने, रंगीन दीवार, डॉक्टर साहब आप भी कौन सा डॉक्टर वाली वाइब देते हो। हंसते खेलते बच्चों के साथ बच्चों वाली हरकत करते हुए इन्होंने जल्दी से आद्या का चेकअप किया। भाई कसम से बता रही हूँ, इनके पास आके आद्या इतनी ज्यादा ओबीडियंट हो जाती है, हर बात मानती है इनकी। और डॉक्टर ने हमें सूचित किया कि अभी भी आद्या पूरे ढंग से ठीक नहीं हुई है, उसका ध्यान रखना जरूरी है। फिर से अगर अस्थमा अटैक पड़ता है तो ये चीज परमानेंट हो जाएगी आद्या के अंदर। हॉस्पिटल कुछ इस तरीके का था, बैठने की जगह, डॉक्टर्स के केबिन, बच्चों को खेलने का छोटा सा गार्डन, एक रिसेप्शन जो सामने ही था। भाई इसको चिकित्सालय नहीं फाइव स्टार हॉस्पिटल घोषित कर दो। हॉस्पिटल वाले बहुत ही ज्यादा कोऑपरेटिव थे, उन्होंने हमें शूट भी करने दिया। हैशटैग हॉस्पिटल में फैन वाला मोमेंट। चिकित्सालय से बाहर निकलते हुए मैं एक और खुशखबरी मिली कि हम में से किसी को भी कोविड नहीं है। डडा डडा पपी पावर। घर आके मैं पापा जी की रोटी बनाने के लिए अभी तैयारियां कर ही रही थी कि एक बहुत बड़ा कांड हो गया। वो वहाँ पे कब चढ़ी मुझे पता ही नहीं चला और उसने जो आटे की होली मनाई है Kitchen में, जब तक हम इस घटना स्थल पे पहुंचे बहुत ही ज्यादा देर हो चुकी थी दोस्तों। इतने दिनों से जो दवाइयाँ पिला रही हूँ ना, इसने सारी कसर निकाल ली मेरे पे। तो मुझे आटा की बर्बादी पे भैया ये राशन में अगले महीने एक्स्ट्रा जुड़ेगा मेरी माते। क्या करे, एक छोटा बच्चा जब घर पे होता है तो ऐसी चीजें होती ही रहती है। चलो दोस्तों इस व्लॉग को यही खत्म करते हैं। नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात होगी और वो सीक्रेट हम नेक्स्ट व्लॉग में डिस्क्लोज करने वाले हैं। बाय।